हाला दोस्तों तुमीद कातों आप सकी प्रिपरेशन एकदम सॉलिड चल रही होगी तो आज वीडियो हम लोग डिसकस करेंगी कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर है फर बायलोजी क्योंकि काफी डाउट्स आ रहे थे कि भी आप बायलोजी के बारे में अब कुछ इसमें सबसे पहले तो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इंपॉर्टेंट चैप्टर से जो लोगों पहले कवर करना है विकॉस दो के डिगरी के स्टुडेंट्स हैं जिनके लिए वीडियो डेडिकेट होगी एक तो वह जो पहले रिवीजन करेंगे और आफ्टर आप लोगो बता दो कि मैंने एक न्यू चैनल खोला है अविरल एजुकेशन करके जिसमें मैं हर फील्ड के बारे में डिसकेशन करेंगे चाहे वो आपका मेडिकल फील्ड इंडिया में हो अब्रोड में हो कोई भी हो कैसे कौन से कॉलेजिस बैस्ट हैं सारी डिटेश हम ल लिंक है डिस्क्रिप्शन में भी कमेंट बॉक्स में भी यार मैंने टार्गेट रखा था 500 का बस 10 भी सब्सक्राइबर्स कम रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और जल्द ही फर्स्ट मैं वीडियो उसमें अप्लोड करूँगा ठीक है तो चलो आज की हम लोग ब फिर्स्ट फॉल दो इंपॉर्टेंट यूनिट यूट इस घुमन फिजियोजी बिकॉस फिजियोजी कंटें 52 15-17 कोशन अभी यह मैंने पूरे लास्ट 35 एज के कोशन पर देखे नीट से पहले भी मैंने पूरा मिलब जो नीट नहीं होता तो उसे पहले भी मैंने देखा क प्याइटर्ण रहता है ठीक है तो पूरा अनलाइस करके मैंने अब फूरा खुदी सेलफ अनलाइस कोई भी बुक का मेटेरियन नहीं है कि हाँ उन्होंने गिनके बता है मैंने खुदी अपने 35 की थी मेरे पर लोगों करके मैंने पूरा डाटा में आप लोगों को की यूनिट है उसमें आपके seven to eight question आते हैं देखिए proximity है कि हर मलब कि हर साल कितने question आने की उसमें chances रहती है ठीक है और यह जो chapters में आपको बता रहा हूँ न तो आपको यह consider करना है कि आप जब भी पढ़ रहे हैं so first of all you have to cover all this chapter and then you have to move forward to other chapters ठीक है तो पहले आप लोगों को यह chapters करने है क्योंकि इनसे questions आने की chances सबसे जादा होती है और ऐसा नहीं है कि यही यही करने है और बागी नहीं पढ़ रहा है इस चीज का ध्यान रखना ठीक है cell की जो unit is cell unit full unit में से आप लोगों को seven to eight question आते है biological classification यह एक ऐसा chapter है जिसमें on repeat previous year question बहुत ज़्यादा repeat आते है और पूरा का पूरा जो portion आता है that comes from NCIT directly तो NCIT से पूरा का पूरा question directly line आ जाती है इसमें उठके तो तीन से चार question आपके biological classification है after that morphologic in flowering plants contains three to four questions ठीक है and plant physio five to seven questions ठीक है यह थे जो major आपके units हैं यह chapters हैं जिसे सबसे ज़्यादा amount में question आते हैं तो approximately हम देखे हैं तो यह 40 number का जो portion है मैं आप लोगों को बता दिया है कि human physio से cell, unit से biological classification, morphological in flowering plant, plant physio को इनको अगर हम include करते हैं तो 40 questions आप लोगों के यह यह chapter दे रहे हैं बहुत बड़ा जो कहते हैं ना कि major part contain कर रहे हैं यह यह chapter ठीक है उसके बाद animal kingdom में three to four questions यह देखे हैं जो आप पहले इन chapter रो complete कर लीजें उसके बाद आप लोगों को यह chapters पर पढ़ना सब है पढ़ना सारा है but you have to consider that कि आप लोगों को यह अगर revision करने है तो यह chapter आपको पहले revise करने है यह अगर आप लोग अभी से थोड़ा लेट पढ़ना चुरू कर रहे हैं तो यह chapters पहले consider कर लेने हैं उसके बाद हम लोग फिर animal kingdom में three to four questions आते हैं ठी questions आते हैं लगबग लगबग ठीक है और living world से एक question आ जाता है ठीक है जो major part है उसको पहले consider करना है biology में ठीक है काफी लोग जब मैं classes ले रहा था न काफी लोग कह रहते हैं इस वीडियो की बहुत demand आ रही थी कि भी यह बताओ ठीक है तो इस चीज को आप लोग अगर consider करेंगे तो literally अभी भी सो दिन लोगों के लिए होंगे आपके लिए सो दिन बहुत होते हैं करने वालों के लिए ठीक है तो करने पर ध्यान रखना अब भाल तू इधर उदर negativity को छोड़ दो अपना focus रखो कि भी मुझे क्या करना ह basis of inheritance it also contains four to five question ठीक है चार से पाँच कोशन मलता genetics से आठ से दस कोशन आप लोगों के लिए बनते ही बनते हैं तो सबसे पहले करने बैट हो तो genetics को निप्टाओ biotechnology के दो जो chapters हैं उसमें से भी आपके चार से पाँच कोशन आते हैं तो यह जो दो major unit मैंने आप लोगो बताई genetics, biotechnology यह अगर आप लोग करते हो तो आप देखिए कि यहां से आपके आठ से दस कोशन यहां से बन रहे हो चार से पाँच मलत आप लोग 14 to 15 questions अपने यहां से cover कर सकते हैं यह चीज है ठीक है तो consider करना कि जब भी 12th करने बैट इंपोर्टेंट जी यूनिट है आप लोग ही कौन सी है उसके बाद human reproduction contents 3 to 4 questions, after that reproductive health 2 to 3 questions और फिर आती है ecology unit जो 6 से 7 questions include करती है ठीक है तो यह जो major chapters थे यह इसकी list ही तो total अगर आप लोग यह chapter करते हैं न 12th मे जाते हैं 28 मला आप यह proximity लगा लीजिए कि 28 to 30 questions यहां से ठीक है उसके बाद 40 questions में आप लोगों को जो important topics बताये थे न 11th के portion में से वहां से तो overall आप 270 प्लस तक का score इनी चैप्टरों से अपना निकाल सकते हैं 270 to 300 का जो margin है ना इनी चैप्टरों से आप consider कर सकते हैं थोड़ दो सालों से मैं YouTube पे बच्चों के साथ interaction करता हूँ काफी आप लोग मेरे को और भी platform से मिलते हैं like career counseling के आप बोलो application पिछले एक साल से मेरे साथ student दो साल से लगे हुए है call me for application हो गई और साथ में आप unacademy में biology जब पढ़ाता हूँ तो यह जो चीजे हैं बहुत ही analytical data है यह जो data था ना यह 270 से 300 तक का आप लोग इनी चैप्टरों में से consider कर सकते हैं अपने नंबर या इनी चैप्टरों से निकाल सकते हैं तो थोड़ी समझदारी दिखाईए अब animal kingdom हो गया तीन से चार question ला रहा है तीन question मान के चलिए इतने इतने आते हैं plant kingdom 2 question ला रहा है बट अगर देखे न human physio almost हर कोई easily हम लोग tackle कर लेते हैं क्योंकि हमें चीज़े उसमें interesting लगती है तो वो chapter अब पूरी unit कर रहे है 15 to 17 question बन रहे है तो यह चीज़ है थोड़ी बात है ठीक है उसके बाद अगर हम 12 में देखी major chapter के लावा और भी chapter से मैं उसके भी बता दे तो कितन कितने आते हैं ठीक है evolution से दो कोशन आते है human health and disease से two questions आते है two to three strategy for enhancement in food production से एक या दो कोशन आता है microbes in human welfare से एक दो कोशन आता है ठीक है और sexual reproduction in flowering plants से दो या तीन कोशन आते हैं तो यह भी chapters है हमें हमें पढ़ने हैं but जो major portion जो मैंने आप लोगों बताया 270 से 300 तक का समझ रहे पहले इन chapter को consider कर लीजे इन chapter पर focus रखिए इसको अच्छे से कीजिए ठीक है और यार कोई भी doubt है आप लोग comment section पर मेरे को send कर दीजे कोई भी doubt है आप लोगों नहीं तो मुझे आप लोग reach कर सकते है Instagram पर follow कर सकते है अगर 13 अवरिल मेरा username है वहाँ पर ठीक है और बाकी करियर guidance की पूरी practice के बाद ही मैंने आप लोगों लिए चैनल खोला है जिसमें मैं आपको A to Z हर फील्ड की professional से हम लोग interview लेंगे उस फील्ड के और साथ में उसके जो detail है aspects है कोई भी field होगा उसके बारे में हम लोग वहाँ पर study करेंगे पढ़ेंगे कि क्या-क्या उसमें scopes से क्या-क्या चीज़े हैं ठीक है तो आप लोग वो जैनल जरू subscribe करिए करिएगा ओके और अगर वीडियो पसंद है लाइक शेयर subscribe जरू करना तो चलिए फिर मिलते है नेक्स वीडियो में